दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करेंगे telegram से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, हमारे काफ़ी फ्रेंड्स को एक प्रॉब्लम फेस हो रही है telegram पर। जैसे ही वो telegram को ओपन करते हैं, अगर आपके भी सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, इस तरह का एरर आता है an internal error occurred, please try again later, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं, कंप्लीट जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। तीन से चार मेथड आपको बताने वाला हूं। अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड एंड वन परसेंट सॉल्व होने वाली है। तो ज़्यादा समय नहीं गंवाते हुए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं किस प्रकार आप इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर सकते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो बढ़ते हैं इस वीडियो में सॉल्यूशन की तरफ। सबसे पहले स्टेप के अंदर दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। आपको यहाँ पर ऐप्स वाला एक ऑप्शन ढूंढना है, इस पर क्लिक करना है। फिर आपको मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। आपको यहाँ सर्च बार दिखेगा, सर्च बार पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है telegram. तो telegram वाली एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको नीचे क्लियर डाटा पर क्लिक करना है, मैनेज स्पेस पर टैप करना है। तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ क्लियर कैच वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको एक बार इस पर क्लिक करना है और यहाँ से करना है इसका क्लियर कैच। फिर आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स देखने को मिलेगी, इन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको क्लियर लोकल डाटाबेस वाला एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको कर देना है क्लियर। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों जो आपकी telegram एप्लीकेशन है इसकी ऐप परमिशन पर क्लिक करना और जितनी भी ऐप परमिशन है इन सभी को आपको अलाउ करना है। और सभी परमिशन को अलाउ करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक और काम करना है, डाटा यूसेज वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर mobile data, wifi, background data, अगर इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन डिसेबल हो रखा है तो इसको इनेबल कर लेना कुछ इस तरह से। और फिर आपको बैक आना है। बैक आ जाने के बाद अब आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ ऊपर सर्च बार दिखेगा, सर्च बार पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है telegram. जैसे ही आप telegram सर्च करते हैं, अगर आपको कुछ इस तरह से अपडेट देखने को मिलती है तो आप अपने telegram को यहाँ से अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद आप जैसे ही अपने telegram को ओपन करते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो जाता है। अगर दोस्तों फिर भी आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है तो फाइनली मैं आपको एक और स्टेप बता देता हूँ। जो आपका telegram एप्लीकेशन है इस पर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है, यहाँ से आप इसको अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। जैसे ही आप अपने गूगल क्रोम को ओपन करते हैं, ऊपर ही आपको सर्च बार दिखेगा, यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है telegram ओल्ड वर्जन। तो ऊपर ही आपको एक साइट देखने को मिलेगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस तरह का इंटरफेस आता आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर वाले चार से पाँच वर्जन को छोड़कर नीचे वाला कोई भी एक वर्जन अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है, वहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। जिसके बाद गाइस जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हंड्रेड एंड वन परसेंट हो जाता है। तो गाइस आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, हमारी वीडियो की हेल्प से आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है तो उम्मीद करूँगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इस वीडियो को लाइक करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।